Hey guys this is Mukesh well today in this video we are going to learn these types of sentences as you can see on the screen however limit tell you ज्यादा भाव मत खाओ आप इतना भाव क्यों खा रहे हैं उसे इतना भाव नहीं खाना चाहिए वो ज्यादा भाव खाती है ज्यादा भाव खाना अच्छा नहीं होता है मुझे भाव खाना चाहिए वेल फ्रेंस भाव खाना किसी भी चीज को करता ना आप इतना भाव क्यों खा रहे हैं तो वह काम करने के लिए वह अटाल मटर कर रहा है अपने आपको बड़ा दिखा रहा है इसलिए भाव खा रहा है तो इसको इंगलिस में कैसे बोलिएगा यह एक संटेंस लेते हैं आपको बहुत सारा टेंस भी किलियर होगा इसमें ज्यादा भाव मत खाओ इंपरिटीव संटेंस है इसको बोलेंगे डॉंट एक्ट सो प्राइसी ज्यादा के लिए पर सो लगाएंगे ठीक है डॉंट टेंस अप इतना भाव क्यों खा रहे हैं य अब से पहले वाई रट करेंगे वाई आर यू एक्टिंग सो प्राइसी वाई आर यू एक्टिंग सो प्राइसी नेक्स अंटेंस उसे इतना भाव नहीं खाना चाहिए यह किसी को सलाह दे रहे जब सलाह दे तो सूड का यूज करते हैं अगर लड़की रहे तो सी सूडन्ट एक्ट्स और प्राइसी नेक्स संटेंस नेक्स संटेंस है वह ज्यादा भाव खाती है यह पर जेडाव खाना अच्छा नहीं होता है ज्यादा भाव खाना अच्छा नहीं होता है it is not fair या it is not good it is not fair to act so pricey it is not fair to act so pricey next sentence आजका आखरी संटेंस है मुझे भाव खाना चाहिए मुझे भाव खाना चाहिए I should act pricey I should act pricey I should act pricey well friends आपको ये वीडियो कैसी लगी यदि आपने इस वीडियो से कुछ भी सिखा तो दो संटे स्राइट किजिए कमेंट बोक्स में यदि आपको गलती करेंगे तुम्हें आउसको चेक करके बता दूंगा well friends आपको ये वीडियो क और इंग्लीज बोल सके है